Hey guys, welcome to StudyIQ. So recently media report सामने आई है कि चाइना ने बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट कर दी है ऑन नेपाल्स लैंड, और इसके रिएक्शन में जो चाइना की एम्बेसी है इन नेपाल काठमांडू, वहाँ पर प्रोटेस्ट हुए हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे locals in Nepal protest over Chinese incursion, illegal construction in Humla district. Now जो ये हुमला डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है इंडिया, यहाँ पे है ये तिब्बत है और यहाँ पे है चाइना। तो चाइना की तरफ से इन्होंने ये जो डिस्ट्रिक्ट है हुमला डिस्ट्रिक्ट, इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है यहाँ पे आप देख पाएंगे ये एरिया, इस लोकेशन पर चाइना ने बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट कर दी है। प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि ये नेपाल की टेरिटरी है और इवन दो नेपाल में जो लोकल्स हैं, जो यहाँ पर, अ, विलेज प्रेसिडेंट है, जो यहाँ पर मीडिया है, ये बार बार कह रहा है कि ये एक डिस्प्यूट खड़ा हो गया है बिटवीन नेपाल एंड चाइना। जो नेपाल की सरकार है ये अभी भी इस डिस्प्यूट को रेस नहीं कर रही। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये आर्टिकल है by the Kathmandu Post, Nepal based newspaper है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि a missing border pillar in Humla creates row between Nepal and China. Both sides claim that area where the Chinese have built 11 buildings. अब यहाँ पे आप पूछेंगे मिसिंग बॉर्डर पिलर, देखो क्या है कि बॉर्डर पिलर कहते हैं इसको। कई बार कंट्रीज में ये अंडरस्टैंडिंग होती है कि सिंस फेंसिंग पॉसिबल होती नहीं है, काफ़ी उसमें कॉस्ट लगती है, तो एक बॉर्डर पिलर सिम्बोलाइज करता है कि एक X amount of area belong करता है इस कंट्री को। ये डिपेंड करता है कंट्रीज के, अ, म्यूचुअल रिलेशनशिप पर कि एक पिलर का मतलब कितना एरिया उनके अंडर आता है। तो नेपाल ने इस एरिया में जो हुमला डिस्ट्रिक्ट है, इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है, यहाँ पर एक पिलर लगा रखा था। ये पिलर आज से कई साल पहले गायब हो गया और अब हम देख रहे हैं कि इस एरिया में चाइना ने बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट करनी स्टार्ट कर दी है। So it is a very worrying factor. और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि क्यों इन द फ्यूचर पॉसिबिलिटी है कि चाइना बहुत ही बड़ा एरिया नेपाल का कैप्चर कर सकता है और अनफॉर्चुनेटली ये बात नेपाल की सरकार कभी भी एक्नॉलेज नहीं करेगी। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, Google Play Store पे जाओ, डाउनलोड करो यहाँ पर StudyIQ एजुकेशन ऐप और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं हमारा flagship UPSC कोर्स जिसके लिए EMI ऑप्शन अवेलेबल है। Do not forget to subscribe to our channel and press the bell icon. ना पहली बात तो आपको बेसिक समझने होंगे of the Nepal China border. Nepal China border पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है नेपाल का, हुमला डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पर जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पर एक एरिया है जिसका नाम है लापचा। लापचा एरिया आप अगर देखें तो बहुत ही ज़्यादा स्केर्सली पॉपुलेटेड है। 2005 में लास्ट टाइम देखा गया था कि यहाँ पर सिर्फ एक झोपड़ी थी, पूरे एरिया में सिर्फ एक हट था। इसका रीज़न बहुत ही सिंपल है। आप अगर नेपाल की आबादी देखो तो 70% से भी ज़्यादा आबादी इंडिया की साइड रहती है, near their south eastern region. यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है नेपाल का मोस्ट डेंसली पॉपुलेटेड एरिया। यहाँ पर जितना आप नॉर्थ को जाओगे नियर चाइना, वहाँ पर नेपाल की आबादी बहुत कम दिखेगी। बाय द वे नेपाल की टोटल आबादी रफली है दो करोड़ अस्सी लाख। अब जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन मैप है, यहाँ पे आप देखोगे हुमला डिस्ट्रिक्ट में ना के बराबर आबादी है और जो इनका नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे कई लोकेशन ऐसी हैं जहाँ पर गिनती के एक दो परिवार, कई जगह तो परिवार है भी नहीं, वो पूरा जो एरिया है इट इज़ कम्प्लीटली स्ट्रैंडेड. तो ऐसे एरिया को कैप्चर कर पाना बहुत ही आसान है। यहाँ पर चाइना ने लिटरली क्या किया है कि एक बॉर्डर पिलर जो आज से कई साल पहले यहाँ पर लगाया होगा, इसको क्वाइटली रिमूव कर दिया, आसपास अपनी बिल्डिंग बना दी। वंस इन मैनी ईयर्स अगर मान लो आसपास का कोई डिस्ट्रिक्ट का एडमिनिस्ट्रेटर है वो यहाँ पर आया, उसको ये कह दिया कि ये एरिया तो अब हमारा हो गया है, ये एरिया बिलोंग करता है चाइना को। यहाँ पर लिटरली यही हुआ है। लापचा में एक बहुत ही बड़ा एरिया चाइना ने कैप्चर कर लिया है क्वाइटली। हालांकि जो चाइनीज साइड है, जो चाइना के स्पोक्समैन है, ये कह रहे हैं कि जो बिल्डिंग्स मेंशन की जा रही है इन नेपाल्स मीडिया, ये हमारा मानना है कि चाइनीज साइड में आती है। हम चाहते हैं कि नेपाली साइड फिर से वेरिफिकेशन कर ले टू मेक श्योर कि ये बिल्डिंग चाइनीज साइड में आती है। तो ये तो कहा है चाइनीज गवर्नमेंट ने, नेपाली सरकार ने अभी तक इसके बारे में कुछ बोला नहीं है। मगर ये इशू लाइट में आया कैसे? जब नेपाल की सरकार चुप है तो आज के समय इसके बारे में हम बात कैसे कर पा रहे हैं? देखो इंटरेस्टिंग बात यह है कि लापचा विलेज में एक इनका लोकल विलेज काउंसिल है, उनके जो प्रेसिडेंट है विष्णु बहादुर लामा, ये कई महीनों बाद इस एरिया में गए जस्ट टू सी के यहाँ पर क्या हो रहा है। अब जब इन्होंने नोटिस किया कि चाइना की आर्मी ने यहाँ पर करीब 11 बिल्डिंग्स यहाँ पे बना दी हैं और इन बिल्डिंग्स में चाइना की आर्मी के लोग रह रहे हैं, तो इन्होंने यहाँ पर प्रोटेस्ट करने की कोशिश करी। इन्होंने कहा कि ये एरिया तो हमारा है, आपने अचानक से यहाँ पर बिल्डिंग्स कैसे बना ली? मगर चाइना की फोर्सेस ने यहाँ पर इनसे बात करने को मना कर दिया और ये कहा कि आप ये बिल्डिंग्स नहीं देख सकते, ये एरिया बिलोंग करता है चाइना को, और आगे फर्दर मीटिंग के लिए मना कर दिया ये कह के कि कोविड नाइन्टीन फैला हुआ है तो हमें डिस्टेंस मेंटेन करना होगा। मगर विष्णु बहादुर लामा ने जाने से पहले एक काम ये किया कि अपने मोबाइल फ़ोन से थोड़े से डिस्टेंस से जो ये बिल्डिंग्स हैं इनकी फ़ोटो ले ली और ये रिलीज़ कर दी इन द मीडिया. अब जैसे ये फ़ोटो रिलीज़ हुई है, नेपाली मीडिया में डिस्कशन हो रहे हैं कि ये जो एरिया है definitely this belongs to Nepal. अब चाइना ने अपनी आर्मी के अंडर यहाँ पे बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट क्यों कर दी? सो ऑब्वियसली ये एक ह्यूज कॉज ऑफ कंसर्न है फॉर नेपाल। मगर साथ ही साथ आप अगर देखो तो इंडिया के लिए भी ये एक काफ़ी बड़ा स्ट्रेटेजिक थ्रेट है, क्योंकि पिछले काफ़ी महीनों में हमने सुना है कि चाइना ने बहुत सारा एरिया नेपाल का एनक्रोच किया है, वहाँ पर परमानेंट बेसिस बना दिए हैं, बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट कर दी है, और नेपाल की जो प्रो चाइना गवर्नमेंट है इस बात को लेकर कुछ नहीं कह रही। इनका कंप्लीट फोकस इस वक्त है इंडिया की तरफ कि जो इंडिया की साइड की बॉर्डर है, यहाँ पे आप अगर देखेंगे, यहाँ पे चाहते हैं कि ये पेट्रोलिंग हो, जो पिथौरागढ़ का एरिया है वहाँ पे ये लैंड क्लेम कर रहे हैं, अपनी जो टेक्स्ट बुक्स है वो चेंज कर रहे हैं, वहाँ पे लोगों को बता रहे हैं कि इंडिया के साथ हमारा डिस्प्यूट है, ताकि एक नेक्स्ट जनरेशन ये पढ़ के बड़ी हो कि इंडिया के साथ हमारा एक लैंड बॉर्डर डिस्प्यूट है। तो ये एक काफ़ी चिंताजनक डेवलपमेंट है। इसके अलावा आपको याद होगा कि मई 2020 में चाइनीज़ मीडिया ने कैजुअली ये भी बोल दिया था कि माउंट एवरेस्ट आता है चाइनीज़ टेरिटरी में। हालांकि बाद में जब इस पर काफ़ी प्रोटेस्ट हुआ, चाइनीज़ गवर्नमेंट ने यह कहा कि नहीं नहीं, हम मानते हैं कि Mount Everest belongs to Nepal. और इससे पहले अगर हम जाएँ नवंबर 2019 में तो आपको याद होगा एक रिपोर्ट सामने आई थी कि नेपाल का सर्वे डिपार्टमेंट अब ये कह रहा है कि चाइना ने एनक्रोच कर लिया है 36 हेक्टेयर ऑफ लैंड इन नेपाल। और इनके जो चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं आज के समय इंक्लूडिंग हुमला, इनका several hundred hectares of land Nepal lose कर सकता है टू चाइना। नाउ इंडिया के लिए प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि देखो, नेपाल की जो सरकार है इस इशू को उठाने नहीं वाली, और जो इनका नॉर्दर्न पार्ट है यहाँ पर आबादी ही इतनी ज़रा कम है कि चाइना बहुत ही आराम से कई किलोमीटर तक अंदर आ सकता है और वहाँ पर परमानेंटली अपने बेस बना सकता है और नेपाल उनको बिल्कुल भी हटा नहीं पाएगा। और ये एक सिक्योरिटी थ्रेट है फॉर इंडिया, क्योंकि इन द फ्यूचर अगर मान लीजिए इंडिया चाइना के जो रिलेशंस हैं ये ख़राब होते हैं तो चाइना एक ऑफेंसिव ऑपरेशन लॉन्च कर सकता है from this area. This can very much happen, क्योंकि यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो लिपुलेख पास भी है, तो लिपुलेख पास के आसपास अगर चाइना की जो आर्मी है धीरे धीरे यहाँ पर बिल्डिंग्स बना रही है, धीरे धीरे लैंड एनक्रोच कर रही है, तो लॉन्ग टर्म में ये एक बहुत ही बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है फॉर इंडिया। सो अभी के लिए ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.